Guys welcome back to our YouTube channel. इस वीडियो में आपको फैन कोड ECS T10 का कैटेक्सो का जो मैच है बीटीपी वर्सेस इंडियन रॉयल्स के बीच, उसके बारे में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। ये भी मेगा लीग है। जैसा कि आपको पता है हम लोग आईपीएल के साथ साथ कुछ लोकल मैचेस को भी कवर कर रहे हैं, जिससे क्या है हमारे बंदे अगर आईपीएल में कुछ भी लॉस हो रहा है, किसी का भी लॉस हो रहा है, तो उनके पास सेकंड ऑप्शन बनता है अपना लॉस को कवर करने का। वो लोकल मैचेस खेल कर हमारे साथ अपना लॉस डेफिनेटली कवर कर सकते हो। तो डेफिनेटली अगर आपको लॉस कवर करना है तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। यदि नए हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब्सक्राइब का बटन होगा नीचे में और बेल आइकन बना होगा उसके बगल में, उसको क्लिक करके ऑल पे सेट कर लीजिएगा। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेट कर लीजिएगा। इस मैच में आपको इन्फॉर्मेशन देंगे। पहले मैं आपको इनका लास्ट मैच का रिकॉर्ड बता देता हूँ। बीटीपी जैसा अगर रिकॉर्ड बताऊँ इनका तो करीब तीन मैचेस जीत कर आ रही है, दो मैचेस लॉस करके आ रही है। इंडियन रॉयल्स की अगर मैं बात करता हूँ इंडियन रॉयल्स की अगर मैं बात करता हूं तो इनका भी करीब वही रिकॉर्ड है, चार मैचेस जीत कर आ रही है, एक मैचेस लॉस करके आ रही है। तो तगड़ी टीम आपको इंडियन रॉयल्स की लगेगी बीटीपी के मुकाबले, क्योंकि लास्ट वाला बीटीपी मैच एमएसी के साथ खेला था जो कि डेफिनेटली लॉस करके आ रहा है। वहीं अगर एल आईआर का बात करूँ, इंडियन रॉयल्स की बात करता हूँ, तो लास्ट वाला मैच एमएसी के साथ ये भी खेला था जो कि डेफिनेटली विन करके आ रहा है। तो दोनों में परफॉर्मेंस अलग लेवल का है। लास्ट मैचेस कौन से खेले थे ये भी आपको पता चल गया होगा। हेड टू हेड रिकॉर्ड अगर बताऊँ तो टोटल इन दोनों के बीच लास्ट सीजन करीब बारह मैचेस खेले गए थे। बारह मैचेस में बीटीपी ज़्यादातर आपको जीतते हुए नजर आया था, करीब आठ मैचेस जीतते हुए नजर आया था बीटीपी। और वहीं इंडियन रॉयल्स की बात करता हूं तो सिर्फ चार मैचेस जीते हुए नजर आया था। तो परफॉर्मेंस दोनों के आपके सामने है, बट इंडियन रॉयल्स की टीम तगड़ी है बीटीपी के मुकाबले। आठ मैचेस लास्ट सीजन जीते थे क्योंकि इसके पास बॉलर्स है, बट अभी जो प्लेइंग इलेवन में चेंजेस किए हैं जो कि डेफिनेटली बहुत ही ज़्यादा भारी पड़ रहे हैं बीटीपी के टीम को इंडियन रॉयल्स की टीम से। तो ये परफॉर्मेंस है। आपको देखो यार टी टेन के मैच में परफॉर्मेंस क्या रहता है मैं आपको बता देता हूँ। क्लियर बात बोलूँगा, ना इधर की ना उधर की, सब चीज़ की, मतलब सौ बात की एक बात बोलूँ अगर आपको तो टी टेन के मैच में अगर आप टॉप ऑर्डर के बैट्समैन को ट्राई करते हो, अगर आपको लगता है टॉप ऑर्डर चलेगा तो डेफिनेटली आप विनिंग कर सकते हो ग्रैंड लीग। लेकिन अगर आपको लगता है टॉप ऑर्डर फेल होगा तो डेफिनेटली सामने वाला टीम के बॉलर्स को आपको पिक कर लेना है, क्योंकि टी टेन का मैच है, दस ओवर का मैच। आप ब्रश करने सुबह वो सो के उठे, सो के उठने के बाद ब्रश किए, ब्रश करने के बाद मुंह धोए, तब तक दस ओवर खत्म हो जाता है। भाई ये परफॉर्मेंस रहता है दस ओवर के मैच में, मतलब कुछ भी हो सकता है, ज़्यादातर विकेट्स गिर सकते हैं, ज़्यादातर प्लेयर्स रन्स वगैरह मार सकते हैं, तो कुछ भी हो सकता है। तो ये चीज़ आपको बताना मेरा एक मेन मुद्दा था, क्योंकि यार टी टेन के मैच में ज़्यादातर लोग लॉस कर जाते हैं, बट किस कारण से लॉस करते हैं जो कि मैंने आपको बता दिया। बस यही चीज़ अगर आप ध्यान देते हो तो डेफिनेटली आपकी विनिंग बहुत ही ज़्यादा हाई हो जाएगी। अब जैसा कि यहाँ पर आपको विकेट कीपर सेक्शन से तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, ठीक है। तीन में से एक तो शायद ही खेलते हुए नजर आएगा, बट वाई मुस्तफ़ा और पी नंगलू आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बन जाते हैं। अगर इनके मैं रिकॉर्ड की बात करता हूँ, नाम के ऊपर मत जाइएगा, बट डेफिनेटली पिक बहुत ज़्यादा अच्छा है। रिकॉर्ड अगर बताता हूँ आपको तो देख सकते हो दो मैचेस का, तीन मैचेस का रिकॉर्ड क्या है इनका। डेफिनेटली एवरेज पॉइंट का रिकॉर्ड है, एवरेज प्लेयर है, एवरेज रिकॉर्ड दे ही जाते हैं।
अब अगर आप डिफरेंशियल जाना चाहते हो तो वाई मुस्तफ़ा आपके लिए ग्रैंड लीग के सबसे टॉप पिक बन जाएंगे इन केस ऑफ अगर आप ग्रैंड लीग में ट्राई करते हो तो, क्योंकि अगर इनका रिकॉर्ड मैं आपको बता देता हूँ तो रिकॉर्ड आप इनका देख सकते हो। ग्रैंड लीग में अगर चल जाते हैं, जैसा कि दो मैचेस से फ्लॉप गए हैं, दो मैचेस में अगर आपको छब्बीस पॉइंट भी, अगर पैंतीस पॉइंट भी दे देते हैं तो ग्रैंड लीग के ड्रीम टीम में डेफिनेटली ये आते हुए आपको नजर आएंगे। तो ये आपको जीएल पिक रहेगी अगर आप जीएल में ट्राई करते हो तो, वरना एसएल पिक आपके लिए नंगलू है, सबसे सेफेस्ट ऑप्शन है। ये, ये प्लेयर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनका रिकॉर्ड आप देख सकते हो स्मॉल लीग के लिए डेफिनेटली आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बन जाता है। बॉलिंग सेक्शन से अगर मैं बात करता हूं तो ओझा सिंह आपके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ओंकार सिंह माफ करेगा, एक प्लेयर है ओझा सिंह जो कि इंपॉर्टेंट है बट खेल तो नहीं रहा है अभी फिलहाल, दो मैचेस से फ्लॉप जा रहे हैं, परसेंटेज देख सकते हो सिलेक्शन का कितना था, बट अभी मैं बताता हूँ आपको करीब दो का दो मैचेस एकदम रॉकिंग गया था इनका, तो दोनों मैचेस के बेस पर मैं इनको ट्राई कर रहा हूँ अपनी टीम में। बाकी मैं ड्रॉप नहीं करना चाहता हूँ इनको, बिल्कुल ट्राई करने को बोलूँगा आपको भी, आप बिल्कुल ट्राई कीजिएगा इनको। नेक्स्ट पिक अगर मैं बताऊँ आपको ऑलराउंडर सेक्शन से तो सही कांत आपको दिख जाएंगे। अगर इनके रिकॉर्ड की बात करूँ तो मुझे बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि रिकॉर्ड इनका डेफिनेटली बहुत ही ज़्यादा अच्छा हुआ आपको देते हुए नजर आएगा। नेक्स्ट ऑप्शन आपको ए मनहास दिख जाते हैं जो कि डेफिनेटली इंपॉर्टेंट पिक है, अगर आप ट्राई करना चाहो तो बिल्कुल आपके लिए ट्राइबल रहेंगे। नेक्स्ट पिक आपको झिंकुस दिख जाएंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पिक है, इसलिए मैंने इनको भी अपनी टीम में ट्राई कर लिया है। ये मेरी फाइनल टीम है, मैं आपको दिखा देता हूँ अच्छे से, फिर उसके बाद इनके प्लेयर्स के स्टैट्स के बारे में बता दूंगा। यहाँ पर बैटिंग सेक्शन से आपको खोखर इंपॉर्टेंट दिख जाएंगे क्योंकि जैसा कि मैंने लास्ट मैच के एनालिसिस में भी बताया था खोखर आपके लिए कितने इंपॉर्टेंट है। एम अहमद को अगर आप रखना चाहो तो रख सकते हो, डेफिनेटली आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। ग्रैंड लीग के लिए डिफरेंशियल पिक का काम करेंगे। मिनहास आपके लिए इंपॉर्टेंट है इन केस ऑफ अगर आप ग्रैंड लीग स्मॉल लीग दोनों में टीम लगाते हो तो मिनहास आपके लिए इंपॉर्टेंट हो गया। अब मैं बैटिंग सेक्शन से दो प्लेयर और बोलूंगा, बी सिंह एक ये प्लेयर है बलविंदर सिंह जो कि आपके लिए डिफरेंशियल पिक का काम कर सकता है, वाइस कैप्टन के बेस्ट ऑप्शन है अगर आप सेफेस्ट जाना चाहो तो। वाई मुस्तफ़ा कोई खास नहीं है बट अगर आपको लगता है ग्रैंड लीग के लिए डिफरेंशियल पिक है तो ट्राई कर लीजिएगा। आप अमिंदर सिंह को ट्राई कर सकते हो अगर आपको लगता है आपके लिए बाईस और तीस का जो पॉइंट है वो आपके लिए पर्याप्त है तो ही ट्राई कीजिएगा, वरना आप ड्रॉप कर सकते हो। जे प्रकाश की अगर मैं बात करता हूं तो जे प्रकाश आपके लिए डेफिनेटली इंपॉर्टेंट पिक है, कैप्टन वाइस कैप्टन का सबसे सेफेस्ट ऑप्शन है। एम शान की अगर मैं बात करता हूं तो इनका भी रिकॉर्ड बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। अगर नेक्स्ट प्लेयर की मैं बात करूँ तो यू अहमद आपके लिए इंपॉर्टेंट है जो कि बहुत ही अच्छा पॉइंट देते हुए नजर आते हैं। लास्ट पिक आपके बन जाते हैं एम सिंह, जिनको मैंने अपनी टीम में ट्राई किया है, इनका भी जो रिकॉर्ड है बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, तो इसलिए इनको ट्राई कर लीजिएगा अपनी टीम में। मेरा जो फाइनल टीम रहने वाला है जो आपके सामने मैंने वीडियो में बनाया है वो आपके सामने है। कैप्टन वाइस कैप्टन का सजेशन मैंने आपको दे दिया है, आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हो इनको। नेक्स्ट आपके लिए सबसे सेफेस्ट, बहुत ज़्यादा सिलेक्शन जा रहे हैं सहीकांत को, अगर आप रखना चाहते हो तो रख लीजिएगा, बट मेरा जो रिकॉर्ड है वो ख़राब जा रहा है क्योंकि देखो यार मैं जिस प्लेयर के साथ सिलेक्शन जिसका अच्छा है, पॉइंट अच्छा है, उसको नहीं रखता हूँ। कैप्टन वाइस कैप्टन का सजेशन दे दिया है मैंने, फाइनल टीम मेरी यही रहेगी और आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दी जाएगी। ये जो मैच है ये बहुत ही ज़्यादा खास है, ज़्यादातर इन्वेस्टमेंट आपको स्मॉल लीग और मीडियम में करना है क्योंकि देखो यार जो मैच है वो डिपेंड करता है कितना आप इन्वेस्ट करते हो और जो टीम है वो डिपेंड करता है क्या प्लेयर का क्या रिकॉर्ड है, ठीक है।
तो फाइनल टीम मेरी इसी प्रकार की रहेगी। आप ग्रैंड लीग, स्मॉल लीग दोनों में से किसी में भी ज्वाइन कर सकते हो। और Real11 पर अभी तक नहीं जुड़े हो तो ज्वाइन कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है, प्लस टेलीग्राम चैनल का भी लिंक गिवन है आपको, आप जाकर ज्वाइन कीजिए और डेफिनेटली वहाँ पर विनिंग कीजिए, बहुत ज़्यादा विनिंग्स आपकी डेफिनेटली होगी। और मैं आपको रिकॉर्ड दिखा देता हूँ टेलीग्राम पर अपने। यहाँ पर हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। मैंने यार हर वीडियो में आपके लिए गिव वे रखा है, लास्ट वाले आईपीएल में भी गिव वे था, कल के मैच में मैंने बताया था आपको अक्षदीप सिंह को ट्राई कीजिएगा, हसरंगा को ट्राई कीजिएगा, मैंने दोनों बताया था आपको। जिन्होंने वीडियो देखा होगा उनके लिए बहुत ही ज़्यादा खास टीम थी। मैंने यहाँ ट्राई भी किया था अपने सेकंड टीम में, टाइमिंग आप देख सकते हो सत्ताईस पे दिया था मैंने सेकंड एस एम लीग का team. Captain vice captain flop गया, मैं मानता हूँ अपनी गलती, बट डिफरेंशियल पिक मैंने यहाँ पर आपको दे ही दी थी अक्षदीप सिंह और डब्ल्यू हसरंगा को भी। तो आंद्रे रसल भी आपके लिए इंपॉर्टेंट थे, कैप्टन वाइस कैप्टन का आपको सजेस्ट करना था। मैंने यहाँ पर विराट कोहली को एज अ कैप्टन बनाया था, दोनों फ्लॉप गए थे। यही मेरी फाइनल टीम रहेगी और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। महिंद्रा थार का भी गिव वे चल रहा है, तो डेफिनेटली आप विन कर सकते हो। मिलता है हमारा नेक्स्ट वीडियो में नए एनालिसिस के साथ।